नमस्कार दोस्तों, A2b2study की यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, यूपी Polytechnic प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए आपका ऑनलाइन admit card कब से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, इसके अलावा आपका जो आधार वेरिफिकेशन का कोई प्रोसेस करना है, इसके अलावा अ, कोई डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, इसको लेकर के छात्रों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे दो तीन दिनों से। और छात्र पूछ रहे थे कि सर ये जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और इसके अलावा जो आधार वेरिफिकेशन का कोई काम करना है, ये कब से करना है हमें और कैसे करना है, हमें इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है, कृपया हमें बताइए। ठीक है, तो इसके पहले मैं कोई वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि कोई अपडेट ही नहीं था, तो हम आपको फालतू का, अ, वीडियो बना करके क्यों परेशान करें। लेकिन दोस्तों, अ, आप सभी के कमेंट्स को देखते हुए हम वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर हम joint entrance examination council Uttar Pradesh की ऑफिशियली वेबसाइट पर हैं। ऑफिशियल वेबसाइट आपको पता ही है, Jeecup dot N I C dot in. इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा, correction in application form for joint entrance examination council Uttar Pradesh. ठीक है, Polytechnic, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर लेना है। आप सभी को ये काम करना है। आप इसे क्लिक करेंगे, आ, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर आ जाना है। ऊपर आने पर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा रजिस्टर्ड कैंडिडेट साइन इन। ठीक है, जो भी रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं छात्र जिन्होंने फॉर्म भरा है Polytechnic के लिए, उनको यहाँ पे साइन इन करना है। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका है वो डालना है। आपका पासवर्ड, देखिए पासवर्ड बहुत छात्रों को पासवर्ड ही याद नहीं है, तो पासवर्ड जो है आपने जहाँ से भी फॉर्म अपना भरवाया होगा वो साइबर कैफ़े के पास जाएंगे तो आपके पास उसका, उसका जो पासवर्ड है, आपके पासवर्ड को उसने रखा होगा। ठीक है, अगर आपको नहीं पता है तो आप उसे पता कर सकते हैं। ठीक है, जिनको, अ, पासवर्ड की प्रॉब्लम आ रही है वो हमें टेलीग्राम पे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकता है, वहाँ पे हम आपकी प्रॉब्लम को ज़रूर सॉल्व आउट करेंगे। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन जो है वो आपको यहाँ पे डालना है, जो कि यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा है। इतना डाल कर डालने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा है साइनिंग बटन पर क्लिक कर रहा है। ठीक है, तो चलिए हम सारे डिटेल को फिल कर लेते हैं और साइनिंग बटन पर क्लिक कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे ही आप साइनिंग बटन पर क्लिक करते हैं तो आपका मेन जो प्रोफाइल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल करना है कुछ इस प्रकार। नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन जो है वो देखने को मिलेगा और वो ऑप्शन है आपको यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया है आपको मैनेज एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन, दूसरा है मैनेज एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन। इन दो चीज़ों से आपका कोई भी मतलब नहीं है। करेक्शन का और एप्लीकेशन फॉर्म को मैनेज करने का जो डेट है वो बीत चुका है। ठीक है, आपको काम है इस तीसरे वाले ऑप्शन पे जो कि है manage choice filling and locking, आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, चलिए हम इस पर क्लिक करके आपको दिखा देते हैं।
दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं, हम यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो अभी तक इस जो लिंक को एक्टिवेट नहीं किया गया है, आपका कोई भी अभी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो रहा है, कोई भी आधार वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है, कोई भी कॉलेज की choice फिलिंग भी नहीं हो रही है। तो आप किसी भी प्रकार के बहकावे में ना आए। आपको यूट्यूब पर तमाम वीडियो जो है वो देखने को मिल जाएंगी जिसमें बताया जा रहा है साफ तौर पे कि admit card जारी हो चुका है, आधार वेरिफिकेशन ऐसे करें, admit card download लिंक ये है, ऐसे डाउनलोड करें। तो ये सब आपको तमाम वीडियो देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। लिंक एक्टिवेट की बात करें तो लिंक आपका अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है। लिंक जो है वो आपका 20 जुलाई से जो है एक्टिवेट हो सकता है। अ, अगर बात करें, कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर ये तो कई दिनों से दिखा रहा है, एक्टिवेट सुन, लिंक एक्टिवेटेड सुन दिखा रहा है, ठीक है। तो ये जो लिंक एक्टिवेटेड सुन दिखा रहा है ये करीब 3 से 4 दिनों से दिखा रहा है, ऐसे ही दिखा रहा है। तो ये दिखाता रहेगा, लेकिन अभी ये एक्टिवेट नहीं हुआ है और इसके एक्टिवेट होने के जो चांसेज है वो 20 जुलाई तक हैं, ठीक है। अभी ये एक्टिवेट हो भी के भी चांसेस भी नहीं है और अगर कोई भी अपडेट आता है तो आपको जानकारी दी जाएगी। Thank you. आपको हमेशा की तरह सही और 100% करेक्ट जानकारी आपको चैनल पर दी जाती है। कोई भी किसी प्रकार का फेक और, अ, अनदर वीडियो आपको देखने को चैनल पर नहीं मिलता है। आपको सही और सटीक अपडेट की वीडियो ही यहाँ पर देखने को मिलती है। तो जो भी नए स्टूडेंट हैं जो कि पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, आपको नई है उसका नोटिफिकेशन के द्वारा अपडेट दे दिया जाएगा, ठीक है।